नमस्कार दोस्तों, मैं जितेंद्र रघुवंशी और जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि Samvida Shikshak Bharti 2018 के जो संशोधित नियम हैं वो जारी हो गए हैं। मैं आपको उसका जो आधिकारिक प्रेस रिलीज है वो हो गई है, वो आपको दिखाने वाला हूं। तो उस प्रेस रिलीज में कुछ परिवर्तन किए गए हैं। आने वाली संविदा शिक्षक भर्ती में कुछ नए नियम जोड़े गए हैं, जिसमें से एक पहला नियम है कि अतिथि शिक्षकों को रिजर्वेशन दिया गया है। ठीक है, जो कुल पद होंगे उनमें से उनको 25% का आरक्षण दिया गया है। साथ ही दूसरा परिवर्तन जो है वो बाहरी अभ्यर्थियों के लिए है, जो Madhya Pradesh के बाहर से जो अभ्यर्थी इस पद के लिए अप्लाई करेंगे उनके लिए जो एज लिमिट है वो 25 वर्ष कर दी गई है। तीसरा जो परिवर्तन है वो अतिथि शिक्षकों के लिए ही है, जो अधिकतम आयु सीमा है उसमें उनको 9 वर्ष की छूट दी गई है। ठीक है, तो चलिए वीडियो पूरा देख लेते हैं। उससे पहले यदि आपने Channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो Channel को सब्सक्राइब जरूर कर लें और यदि आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए पूरा जो प्रेस रिलीज है और जो आपका नोटिफिकेशन है वो देख लेते हैं। दोस्तों ये है वो राजपत्र जिसमें जो आने वाली संविदा शिक्षा भर्ती होगी उस भर्ती में क्या-क्या परिवर्तन किए गए हैं वो सब इस राजपत्र में जारी कर दिए गए हैं। और ये जो राजपत्र है वो 2 फरवरी 2018 को government press M P dot N I C dot in की वेबसाइट पर Upload किया गया है। तो इसमें क्या-क्या परिवर्तन किए गए हैं वो सब कुछ हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो चलिए देख लेते हैं किस प्रकार के परिवर्तन आगामी संविदा शिक्षक भर्ती में होने वाले हैं। तो यहाँ पर जो पहला परिवर्तन किया गया है वो परिवर्तन ये है कि जो टोटल रिक्तियाँ होंगी उन रिक्तियों में से 25% रिक्तियाँ अतिथि शिक्षकों के लिए आरक्षित की जाएंगी। उन अतिथि शिक्षकों के लिए आरक्षित की जाएंगी जिन्होंने शासकीय स्कूल में कम से कम 200 दिन एवं न्यूनतम 3 या अधिक शैक्षणिक सत्रों में कार्य किया हो। तो यहाँ पर ध्यान ये जरूर देना है कि अतिथि शिक्षकों के लिए 25% का आरक्षण दिया गया है, लेकिन ये उन्हीं अतिथि शिक्षकों को मिलेगा जिन्होंने कम से कम 200 दिन का अध्यापन कराया हो, साथ ही न्यूनतम 3 या उससे अधिक शैक्षणिक वर्ष सत्रों में कार्य किया हो। ठीक है, अगर 3 साल से कम यदि किसी ने वर्क किया है और उसके 200 दिन भी हो रहे होंगे तब भी उसको इस आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा। यहाँ पे एवं के साथ लिखा हुआ है कि 3 वर्ष या उससे अधिक सत्र होना चाहिए, साथ ही उसके 200 दिन कंप्लीट होना चाहिए।
और यहाँ पर लिखा हुआ है कि यदि अतिथि शिक्षकों के लिए जो आरक्षित पद हैं वो नहीं भरे जाते हैं तो उस स्थिति में शेष पदों को अन्य पात्र अभ्यर्थियों से भरा जाएगा, ठीक है। इसके बाद जो दूसरा परिवर्तन किया गया है वो किया गया है आयु सीमा में, ठीक है। यहाँ पर आयु सीमा में दिखा देते हैं कि यहाँ पर जो Madhya Pradesh के मूल निवासी हैं उनके लिए आयु जो है वो सभी वर्गों के लिए 45 वर्ष रखी गई है, सिर्फ पुरुष आवेदक जो अनारक्षित वर्ग के होंगे। साथ ही Madhya Pradesh के बाहर के जो आवेदक हैं उनके लिए अधिकतम आयु सीमा 25 वर्ष की गई है। जी हाँ दोस्तों, Madhya Pradesh के बाहर के जो आवेदक होंगे उनके लिए आयु सीमा 25 वर्ष कर दी गई है। साथ ही यहाँ पर अगला परिवर्तन जो किया गया है वो आ, आ, अतिथि शिक्षकों के लिए किया गया है। इसमें कहा गया है कि यदि कोई अतिथि शिक्षक 200 दिन तथा न्यूनतम तीन शैक्षणिक सत्रों में कार्य कर चुका है तो उसको 9 वर्ष की छूट दी जाएगी। मतलब उसको जो अधिकतम आयु सीमा है उसमें 9 वर्ष की छूट उसको दी जाएगी, ठीक है। साथ ही यहाँ पे एक परिवर्तन और किया गया है, जो परिवर्तन है आपकी आ, जो Anukampa नियुक्ति होती है, Anukampa नियुक्ति के लिए भी यहाँ पे बताया गया है कि आ, कलेक्टर सरकार द्वारा जारी नियमों या निर्देशों के अधीन किसी भी पात्र व्यक्ति की Anukampa के आधार पर संविदा शाला शिक्षक के पद पर नियोजन हेतु पंचायत को सलाह देगी, ठीक है, तथा पंचायत ऐसे व्यक्ति को नियोजित करेगी जो वर्ग एक, वर्ग दो और वर्ग तीन के लिए जो न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता है वो रखता हो, साथ ही उसने संविदा शाला शिक्षक पात्रता परीक्षा उत्तीर्ण की हो, तभी उसको Anukampa नियुक्ति दिया दी जाएगी, अन्यथा उसको Anukampa नियुक्ति भी नहीं दी जाएगी। तो यहाँ पर उसको संविदा शाला शिक्षक जो पात्रता परीक्षा है उसको उत्तीर्ण करना होगा और वर्ग एक, वर्ग दो और वर्ग तीन के लिए जो योग्यताएं हैं वो योग्यताएं भी धारित करना होगी, उसी के आधार पर उसको Anukampa नियुक्ति दी जाएगी। तो दोस्तों ये जो परिवर्तन हुए हैं उसके देखकर ऐसा लग रहा है कि हो सकता है आने वाले समय में संविदा शिक्षक भर्ती का जो नोटिफिकेशन है वो व्यापम की वेबसाइट पर आ जाए, क्योंकि यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान देने वाली है, जहाँ पर ये लिखा हुआ है कि ये जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है वो प्रकाशन की तारीख से पंद्रह दिन पूरे होने पर उसको मान्य किया जाएगा। मतलब यदि दो फरवरी 2018 को ये आ, लागू किया गया है, ये जारी किया गया है, तो उसके पंद्रह दिन बाद मतलब सत्रह फरवरी अठारह फरवरी के आसपास आपको संविदा शिक्षक भर्ती से संबंधित कोई न्यूज़ मिल सकती है कि आने वाले समय में संविदा शिक्षक भर्ती की जो नोटिफिकेशन है वो कब तक आ सकता है।
ठीक है, तो दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और आप क्या सोचते हैं कि कब तक ये भर्ती का नोटिफिकेशन आ सकता है, ठीक है, क्योंकि राजपत्र आने के बाद थोड़ी उम्मीद लग रही है कि हो सकता है आने वाले समय में कुछ ही दिनों में आपको व्यापम की वेबसाइट पर जो शेड्यूल होता है उसमें संविदा शिक्षक भर्ती की जो डेट है वो देखने को मिल जाए और उसका नोटिफिकेशन भी जारी हो जाए। तो आपने जो विचार हैं वो कमेंट्स के माध्यम से ज़रूर बताएं और यदि अभी तक Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो Channel को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि मैं संविदा शिक्षक भर्ती से संबंधित और न्यूज़ और वीडियो आपके लिए लेकर आता रहता हूं और आने वाले समय में जो भी न्यूज़ आएगी वो मैं आपके पास जब सबसे पहले पहुंचाने का प्रयास करूंगा। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो Channel को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।